नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Nav Astro में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे पंचक के बारे में, लेकिन यदि आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल का आइकन दबाएं ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार पांच नक्षत्रों के मेल से पंचक बनता है। यह नक्षत्र है धनिष्ठा, शतभिषा, पूर्व बृहस्पति, उत्तरा बृहस्पति और रेवती। इन नक्षत्रों के संयोग से पंचक नक्षत्र आता है। चंद्र एक राशि में ढाई दिन तक रहता है। अंततः दो राशियों में चंद्रमा पाँच दिन तक रहता है। इन पाँच दिनों के दौरान चंद्रमा धनिष्ठा, शतभिषा, पूर्वा बृहस्पति, उत्तरा बृहस्पति और रेवती नक्षत्र से गुजरता है। इसी कारण इन पाँच दिनों को पंचक कहा जाता है। जब चंद्रमा सत्ताईस दिन में सभी सताईस नक्षत्रों से गुजरता है, तब वह प्रत्येक महीने में लगभग सताईस दिन के अंतराल पर पंचक नक्षत्रों का चक्कर बनता है। ज्योतिष विद्या के अनुसार जब चंद्रमा कुंभ और मीन राशि में होता है, उस समय को पंचक कहा जाता है। पंचक के समय में कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। हालांकि कुछ ऐसे कार्य होते हैं जिन्हें करने पर पंचक में पाबंदी नहीं होती। इस नक्षत्र को अशुभ माना गया है। इसे अशुभ नक्षत्रों का योग माना जाता है, इसलिए पंचक के समय कोई भी शुभ कार्य करना हानिकारक होता है। ऐसी मान्यता है कि पंचक काल में कोई कार्य हो तो पांच बार उसकी आवृत्ति होती है, इसीलिए इस समय में किए गए कोई भी कार्य अशुभ नतीजे देते हैं। विवाह, मुंडन जैसे मांगलिक कार्य को पंचक के समय की मनाही है। पंचक काल या पंचक योग का मनुष्य पर प्रभाव पड़ता है। हर वर्ष इसे अलग अलग संयोग बनता है। इसी कारण ज्योतिष शास्त्र में पंचक की गणना अति आवश्यक है। पंचक काल के समय क्या करें और क्या ना करें। पंचक काल के समय गृह प्रवेश, उपनयन संस्कार, भूमि पूजन, रक्षाबंधन और भाई दूज मनाया जा सकता है। यह कार्य पंचक काल में भी किए जा सकते हैं, परंतु पंचक काल के समय शादी, मुंडन और नामकरण संस्कार वर्जित होते हैं। इन कार्यों को पंचक काल में करने से बचना चाहिए। अब बात करते हैं कि पंचक के प्रभाव से कैसे बचें। पंचक काल के समय दक्षिण दिशा की यात्रा और भ्रमण करने से बचना चाहिए। अगर आपको इस दिशा में जाना ज़रूरी हो तो हनुमान जी को फलों का भोग लगाकर उनकी पूजा करके ही आगे बढ़े। ऐसा करने से आपकी यात्रा को पंचक का दोष नहीं लगता। यदि पंचक के समय किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाए तो ऐसे में शास्त्रों में कहा गया है कि यह बहुत ही अशुभ होता है और पूरे परिवार को संकट में डाल देता है। इसलिए आपको ऐसी स्थिति में ज्योतिष या किसी अन्य विद्वान से उपाय करने के बाद ही आगे की रस्में करनी चाहिए। पंचक के समय में आपको लकड़ी का फर्नीचर या कोई अन्य वस्तु खरीदने से बचना चाहिए। यदि खरीदना ज़रूरी हो तो गायत्री देवी की पूजा अवश्य करें, इससे आपको नुकसान नहीं होगा। पंचक के समय में घर का निर्माण या घर पर छत डलवाना बहुत ही अशुभ होता है, ऐसा करने से बचना चाहिए। यदि पंचक काल में घर पर छत डालनी ज़रूरी हो तो मजदूरों को काम पर लगाने से पहले उन्हें मीठा कुछ अवश्य खिलाएं। ऐसा करने से पंचक का प्रभाव समाप्त हो जाता है। यदि आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। यदि आप अपनी कुंडली से संबंधित किसी भी प्रश्न का उत्तर जानना चाहते हैं तो आप हमें हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं।